दर्वंगा के जिलादी काड़ी से जिला निर्वाचिन पतादी काड़ी राजीव रोशन के द्वारा जिलादी काड़ी के कार्या लेकक्ष में लोग सभाचुनाव 2024 को लेकर प्रेसवार्था का आयोजिन किया गया इस मौके पर दर्वंगा के सस्पी जगुनात रेड़ी सही तरने कई पतादी काड़ी मौझूद रहें प्रेसवार्था में बोलते वे जिलादी काड़ी ने कहा कि दर्वंगा संसद्ये छेत्र में चौथे चरण में 13 माई को वोटिंग होगी और इस चुनाफ कारिक्रम के सम पत्रों की समविक्षा करने की थी 26 माई और मत गन्ना की थी चार जून निर्धारित की गई है भारत निर्वाचन आयों के द्वारा डाक मत पत्र की माध्यम से मद्दान की सुविधा सेवा मद्दाता सुरक्षा बल अर्ध सैनिक बल निर्वाचन कर्तव पर प्रतिन्यूत पदादिकारी पुलिस कर्मी निर्वाचन कारी पर अधिक ग्रहित वानों के ड्राइवर क्ली नर और अन्य कर्मी 85 वर्स से अधिक आयो के वरिष्ट मद्दाता 40 प्रतीशत से अधिक दिव्यांग के लिए ये सुविधा प्रदान की गई है भारत निर्वाचन आयोग द्वारा लोग सभाम निर्वाचन 2024 के लिए प्रेस नोट निर्गत कर दिया गया है इसके लिए खाई प्रम इस प्रकार है अधिसुचना अठारा अग्री 2024 दिव्यास्ति वार को जाली होगा और नाम निर्देशन करने की अंतिम से की 25 जार गोहजार जावरिस इस मर्ध जोनों के लिए गया है अधिसुचना जारी मने के किती और अधिन पे उनको सामिल करते हुए लिगोसियेबल एस्टुमेंट एक के तहट जो अबकास का दिन विहार राजिके लिए गोसिकती उसको छोड़ करते हैं आजने दिनों में 11 बजे से लेकर के 3 बजे कर नामांकर के लिए सब्सक्राइब निर्धारिक रहेगा उसके लिए नोटिफिकेशन जारी होगा अचारा चार्ट दोहजार चोड़िस को नाम निर्धेशन की समय 26 अप्रीम को होनी है और अभ्यर्थिता वाफस लेने की अंतिन पिति 29 अप्री दोहजार चोड़िस निर्धारिक लिए दर्भंगा संसदिय छेत्र के लिए निर्वाचन 13 मैं दोहजार चोड़िस को होना है और मत्गर्णा की पिति 4 जूम दोहजा इसके लिए जिन स्रेनिंग के व्यक्तियों को अधिदाता को ये सुधा प्रणाम की गरिंग है उसमें सेवा मद्दाता जो सुरक्षावर और अर्ग सेविक बाई के हमारे मद्दाता होते हैं सर्विस वोटर संबोग रहे हैं उनको ईजी प्रीवियस के माध्यां से हमों प अधिदाता है विए उसके लिए बताया गया एसेंशियल सर्विस की सुची भारत मिर्वाचन आयोग के द्वारा जारी की गई है वह मैं आप लाग को जांकारी दोगा जो ए से पी तक आस्रेनी उसके लिए बताया गया एसेंशियल सर्वी समें ऐलेक्रिक्रीशिती ड्पर्टमेंट के कादै बिया-से शल के कादै डेहां एक्राइम लेशे इन लोगों को एसंसीर सर्विस में रखा गिया है इन लोगों को भी पोस्टल बैलिट के माध्यम से मद्दान देने के लिए जुरस्थाती पर इसके अतरीक जो 85 वर्ष से अधिकाई के बरिष्ट मद्दाता है और जो हमारे PWD मद्दाता है उसके लिए हम लोग रूप जारी करते हैं सभी कंडिडेट को भी उसके लिए सूचना दी जाती है और फिर हम लोग उनको घर पी जा करके तीम रहता है जो हमारे सेक्टर ऑफिसर जोनल्ट वर्ष स्टेट और बागी तीम जा करके मद्दान के लिए लेकर आता है जो अभी हम लोग बाद कर रहे थे मधवनी संसदिय च्छेत्र के बारे में और जो हमारा समस्तीपूर का जो छेट्र है जिसमें दो इसनली कंस्टिचूशन्सी था हमारा दर्वंगा जीले ने पढ़ता है। दरवंगा जिले में नहीं के लिए निर्वाचंग 20 मुई संपर में होका हैं तो उसका भी चतूर्क चरण में हैं तो उसके हमारे जो रिटर्निम आॠ आपीसर हैं और समस्क्री तो चीले में रहें हैं और जो मदवनी का हिस्सा है, मदवनी से जाली करेंगे, इस बार इसमें अलग ब्रस्ता की गही है, जो उस चरण में हमारी बिहार राजी के अंतरगर जीले हैं, तो वहां से भी हम लोग एक्सचेंज करेंगे, पहले प्रपक्र बारत का एक्सचेंज होगा, फिर अगरी मिटि से इस प्रकार से कोस्तोल जालेक के माध्यम से मत देने का और उसकी सुधा को काफी सर्व बना दिया दिया है, जो अगर जो मैं आप लोगों को बताना चौँ होगा, वो दर्वां का संसदिय छेत्र के संबंध में है, इसमें प्रिक्षकों की बिरनी अभी प्राक्त हुई ह वो जब यहां जुआएं करेंगे तो हम अलग से प्रेस्मोट में जारी करेंगे, उनका नंबर भी हम सब लोगों को प्रडासित करेंगे, जो हमारे जेंडर अब्जरवर हैं, चोदा संसदिय छेत्र के लिए, उनका नाम Mr. Gopal Krishnan है, और उनका जो कॉंटेक्ट नंबर है, हम दोग यहां के लिए उनको जारी करेंगे और अख्वाल में प्रेस्मोट हैं, तो फुरीस ऑब्जरवर हैं Mr. Raj Benk, शुहास, यह जो है, यह 2001 बैच के अधिकारी हैं, और एक्सपेंडिचर ऑब्जरवर प्रतीक भातिया, यह IRS है, Customer and Central exercise, उनको भारत लिपाचन आयोग के म अधिक में घर्भनगासंस्तिया श्रके में लिए लिए विए लिए जो एक्सपेंडिचर है, उसकी मोनेटरिट के लिए हम लोगों ने जो भी आयोग के दिसानेगरेस के आयोग में कमिटी गखित करनी है, कमिटी हम लोगों ने गखित करती है, सेक्टर के अधिकारी है, Flying Sports की तीम है, एस्टेटिक सर्मिलांस की तीम हम लोगों ने गठन किया है, जो सहाइक बैप रिख्षक हैं, जो ऑडिट की तीम है, एकांटिंग की तीम है, वीडियो सर्मिलांस की तीम है, वीडियो विविविन की तीम है, जो भी नौर्ब्स हैं, उसके आधालते हम लोगों ने कर दिया है जो दे का लेखा करने है जो भी कंडिगेट होंए उनके दे की सीमा के बारे में आप लोगों को हम लोग पहले भी रचा किया है तो 55,00,00 रूपिय की अधिक्तम रासी दे के लिए लिए लिखा लिए जो नोमिनेशन नोना है ये नोमिनेशन का प्रपत्र है उसके लोग सभा के लिए को अधर अभ्याथी बनना चाहते है तो उनको 2a में घर गटके नामंगा प्रपत्र देना होता है ये रासी 25,000 रूपिय की है चुकि ये दर्वंगा पर्याना की सामानी छेत्र है लेकिन यहां से भी अगर कोई अंसुचित जाती-जाती के अभ्याथी क रूप में चुनाव दागना चाहते हैं तो उनके नामंगा की रासी आधी हो जाती है वह 12,500 रूपिये उसके फीस होती है तत्रह अप्रेल को राम नमी का तेहार है और इस तेहार को शांतिकुन वातावन में संपन करने को लेकर दर्वंगा के सब्सक्राइब निकाला गया अनुमंडल पुलिस पतादिकारी सदर दर्वंगा अमित कुमार सहीत अन्ने कई पुलिस पतादिकारी के साथ साथ मारी संक्या में पुलिस तुरक्षा बलो के जवानों ने इसमें भाग लिया राम नौमी पर्व के करम में किसी भी प्रकार की कोई भ्यूप द्रवी और सम नहीं जाएगा और करीसे करी करवाई की जाएगी रामwe को लेकर जिलानी अंतरन कख्ष भी बनाया गया गया है और भारी संख्या में कि पुलिस उurstow ये पर्लों की प्रतिन्युक्ति की गई है अमनौमी तेवार को लेकर सतर तारीक और अमनौमी है तो फलैग मार्च निकाला जा रहा है क्या उद्देश के? क्या कुछ तैयारी की गए फलैग मार्च को लेकर अगर कहीं सभी कोई गरवरी कोई करते हैं या अभवा फैलाते हैं ऐसे लोगों पर क्या करवाई हो तो हम लोगों सोचल मीडिया को मोनेटर कर रहे हैं और अज आमाज तत्वी को उपर एक सो साथ के करवाई भी कर चुके है अब शक्ता परी तो क्या कंट्रोल रूम का भी स्थापना किया गया है ? कुछ ऐसे संवेदन सीज अस्थल है जहां पर पुलीस उरक्षा वलों की क्या कुछ वेवस्था की जाएगी किस तरह से मोनेटरिश पगाई कारी भी रहेंगे अधुनिक सुविधाओं से लैस और जीपीएस की सुविधा के साथ 112 नंबर की मोटिसाइकल बाइक को दर्भंगा के वड़िये पुलिस अधिक्षक जगुनात रेडी ने हरी जंडी दिखा कर पुलिस लाइन लेहरियस राय से रवाना किया दर्भंगा वासियों के लिए हर कठिन परिस्थीतियों में या उपलब्द रहेगा 112 नंबर पर आप डायल करेंगे तो आपकी सेवा में या कुछ मिंटों में हाजिर हो जाएगा हम आपको जानकारी दे दे कि दर्भंगा जिले में कुछी वर्स पहले 112 नंबर की चार चकिया गाड़ी को दर्भंगा क्याम लोगों के लिए और कठिन समय में उनकी तदकाल सहायता करने के लिए पहले ही या सुविधा जिलावासियों को दे दी गई है और जैसे ही आप लोगे 112 नंबर पर फोन करेंगे तो यहाँ आपके कॉल को कनवर्ट करके वहां से तुरंती कुछ मिंटों में आपके पास गाड़ी पहुँच जाती है तो वहीं 112 नंबर के चार्चक के वहां के बाद अब 112 नंबर की मोटरसाइकल भी दर्भंगा में लॉंच कर दी गई है अब फिलहाल 20 मोटरसाइकल ऐसे उपलब दर्भंगा में हो गए हैं तमाम सुविधा GPS सिस्टम से लैस या मोटरसाइकल अब कुछ ही मिंटों में आपकी शिकायत पर आपकी समस्या का हल करने के लिए आपके पास पहुँच जाएगी समद में हमने दर्भंगा के वड़िये पुलिस अदिक्षर जगनात रेड़ी से बात की तो उन्होंने दर्भंगा जिला के लिए 20 मोटरसाइकल के बारे में बताया जिसमें GPS सिस्टम लगा हुआ है जो किसी भी परिस्थिति में आपके पास आपकी सहायता के लिए पहुँ है किस तरह से इसका लोग लाब उठा सके हैं किस तरह से संपर्क साथ सके हैं अलड़ी हर ताड़े में इसके अलावा हमारा दर्भंगा जिला के लिए 20 मोटर बाइप मिला हुआ है इसमें भी डिवाइस है जो GPS से कनेक्टेड है जैसे ही किसी को कॉल जाता है तुरंत वह प सोमवार को एंडिये के लोगसभा काड़े आले पर बिहार प्रदेश भाजपा द्वारा मनुनित लोगसभा मीडिया प्रभाड़ी राजीव रंजन इवं दर्भंगा सांसस भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर गुपाल जी ठाकुर ने सहीगत रूप से प्रेस्वारता किय इस दोरान राजीव रंजन ने कहा कि देश में लोगसभा चुना प्रगती पर है ऐसे में मीडिया का दाइत काफी बढ़ गया है मीडिया को भारती लोकतंत का चौथा स्थम माना जाता है और मीडिया का दाईते हैं कि देश में पुना एक बार विकास वाद और इमानदार सोच वाली मजबूत सरकार बनने में अपना योगदान दे ताकि राश्ट के विकास के साथ साथ गरीब यूवा महिला के सांशोषित वंचित के उत्थान किया प्रयास सतत जारी रहे उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के नितित में देश बीते दस वर्ष्ट में आर्थिक धार्मिक समाजिक बुनिया दी एवं साम रिक सहित अन्ने सभी छेत में काफी मजबूत हुआ है वैश्वे के स्तर पर एक महाशक्ती के रूप में उभ़ा है आज पीम मोदी विश्व के सबसे सक्षिशाली नेता बन चुके हैं और यह हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है आज के इस प्रेश वार्टा में आप सवों को बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन बंधन करते हैं के बीच में अपने संसंदिये चेत्र का जिसाय करकने का काम यह है और एक भी जिसाय आप लोगों से कोई भाहर नहीं है जो देश के जसस्वी प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र भाय मुदी इस मिचला के हिर्देय अस्ति दर्भंगा और संपूर्ण मिचला में जो काम किया है वो भूतो न भविश्यती आज तक इस देश के कोई सरकार कोई पढ़ान मंत्री इस चेत्र का सुधी नहीं लिया और भगवान भरोसे यहां के नर्विकों को छोड़ा गया लेकिन सदे अटल्विहानी वाजपेजी की सरकार और परम आदर्वनिय इस भी नरंद्र भायमोदी की सरकार ने मिचला में मिचला बास्यों के लिए अज धिर मली भौतियाही निर्मानकर और मिचला के लोगों का जो दर्भंगा के लोगों का बेटी रोटी का संबन्ध था उस परसों से तूट गया था अकल जी ने स्वेंग आकर के निर्मली भब्याही महासेत्व बनाए और वहीं कोसी रेल महासेत्व अठासी साल बार नरंद्र मैंगोदी 516 करोर की लागत से अज रेल के माध्यम से जहां आप बैठे हुए हैं नहरिया सराय भादुर में यही नहरिया सराय सहाब साब रेल लाएं हमने ती दोरी चला करके इस बिखिला के लोगों को सुद्धा परदाल की है आज इस दर्भंगा में आप लोग एम्स की चार्चा किये हैं मांगने राजीब जी जो हमारे प्रदेश के प्रवक्ता अभी प्रेस वारता किये उसमें आप लोगों ने एम्स की बात प्रत्रिक प्रता से आप लखे हैं आप से कोई बात आपएंचित नहीं है 15 के बगट में देश के दस्वी प्रदान मंतरी दूसरा एम्स देने की बात विहार ने किये थी और विहार में दूसरा एम्स बने तो पहला एम्स कौन बनाया यहाँ भी आपको समझना पनेगा साथ वर्सों की सरकार इस देश में एक एम्स मात्र बनाने का काम किया और सुधे अगल की हारी बात पे ही बिहार में पत्ना को एम्स बनाने का काम किया तो आज नरंद्र भाइमोजी दर्भंगा में दूसरा एम्स देने का काम किया है पंद्रह में जब बज़ज में एम्स का निटारन किया लाया गया तब इस राज्य में सरकार थी राष्ट्य जंता दल के माननिये जो हमारे उप्तमत्री उस समय में प्रजश्ट्री प्टार जाहती थी और स्वास्तमंत्री भी इनीचे पास राएं भारत की सरकार अगातार पत्राचार की थी। 15, 16, 17 एक भी पत्र का जबाब उस समय के स्वास्तमंत्री नहीं देने का काम की और जब 18 में हम लोग सरकार में थे ताव क्या ऐसक करें की प्रस्थाध करने की प्रस्तावुब 18 ड़ाथ फीर भारत की सरकार ने तक हम 200 दोसो एकर घ्रेंट ठिल चाहिए तो उनीस में यहां से सांसार बंगी हो गये हैं और वीश में हमने यहार सरकार से माझने नितिस्तों मारती से एकर ने मार्ण में मिलकर के दूसों एकर जमी आप प्रस्ताव रखे और माझने मुक्त्री की ने दिया और जब यहां पर त्यास सब्सक्राइब आगे सरकार में उनके लोग आप ही के प्रेस वालों को प्रेस वाता करके लगतार काने का काम किया अब इस यहां पर नहीं बनेगा अब चले जाएगा असोग के पद्मीर को आप जाएगा अमुक जगा इसको लटकाने का काम किये लेकिन फिर जब हम लोग आ गए यहां की सरकार में बनने नितीश कुमार्दी के साथ तो भारत की सरकार फिर वहां से यहां पर एंद्रिय टीम दो दो टीम अभी तक आ चुका है और प्धान मंत्री ने तो 15 स्टमबर 2020 को अपने कैवनेट करके 1264 कर तो यहां पर देरेक्टर पहला है तो वादे हजार है दिख्ध्रमित करने के तरीके हजार है कि कुछ नहीं होना है लोगों से देश की जनता ने इस वाट ठाल लिया है कि अब सिर्फ और सिर्फ एंडिये बाकी कुछ नहीं आपने सब्सक्र देदिया देश को लेकित दर्भंगा कुना एम्स मिला दिहार को इसके सब नाच का दर्चा हम आपके साब बात नहीं यह दो चीज़ क्यों नहीं है देखिए देखिए बोदी जी ने वादा किया था दर्भंगा में एम्स के काम लगभग बुड़े हो चुटे हैं और मुझे लगता है कि विधान सबाद चुनाओं के पहले आपका एम्स बंता हुआ दिखेगा इस बात की मैं गैरेंटी ले रहा हूं और एम्स के इतने भी बैधानिक प्रक्रियाएं हैं जो जमीन अधी ग् कुछ बड़ा काम पहने के लिए का खंधर मिला था हमें छंधर में एक एक लिप जोड़ते जोड़ते जो आज हम लोग इस स्रिस्थिंगे आगया हैं कि आपको सवाल रूषले में डर नहीं लग रहा हैं हमको देर रात भर से निकलने में डर नहीं लग रहा है याज की जिए इसमें से बहुत साथी बहुत तारे साथी उस दौर के भी नहीं जुरी है लेकिन मैं आस्वस्त हूं सकार की दियत और सकार की कारिसिलता पर सारे पॉर्मेंटीज अल्मोस्ट पूरे कर लिए गये हैं जो जो मिला है उसके लिए भी हमें खुसिया मनानी चाहिए उसके लिए भी आभाग सब्दार को देना चाहिए जन्दार राजिस सब्कार करेंगे हैं राजिस सब्कार करेंगे हैं विल्कुल विल्कुल मैंने जो फॉर्मेंटीज की बात की है कि मैंने जो मैंने बात की जो जो एम्स बनने के लिए जो फोमेंटीज होती है गानुनी वैदानिक पर्किडियाएं जो बढ़ी है वो पुरी कर ली गई है राजसरकार जहां जमीन देगी और आप जालेजे कि सारी प्रकिर्याओं में ही अधिका समय लगता काम होने में बहुत समयbesondere लगे चोने राव अशना मेरा रोजगार की बात रोजगार घोषणपत्य रोजगार की बाद नहीं करना भाशपाई करीने वहार की वाहों के लिए बढ़ा श्कूस्तार दूस्री सबाइब कर दीदों 2019 सब्सक्राइब जागा रही है प्लैज फॉक्तिनावर व Lesson Total इस तरह हैillar किसवार द्ningen कर रही है यहां जो नहीं है किको पर भी दो चुनाओं के बाद वो दिली जाएंगे अगर कुछ भी कंट्फीजन रहा है तो मुंत्री ने बीच में हस्तक्षिप करके उसको सभालने का काम किया है चैती दुर्गा पूजा के मौके पर दर्भंगा में कई दुर्गा पूजा समीतियों के द्वारा पूजा का आयुजन प्रारंब है और सुमवार को जैसे ही माता दुर्गा का पट खुला दर्शन करने के लिए शद्धालों की भीर उमर पड़ी चैती दुर्गा पूजा काफी शद्धा पूज़वक वातावरन में दर्भंगा शहर के विबिन पूजा पंडालों के पास मनाया गया चैती दुर्गा पूजा के तस्वीर है श्रीशी 108 चैती दुर्गा पूजा समीती चट्टी चौक लहरियस राई से 1962 से लगातार चैती दुर्गा पूजा का आयोजन यहां चल रहा है और इस वर्स 2024 में चैती दुर्गा पूजा का यह 62 वर्स है और यहां काफी दूरदरा से शद्धालू पहुचते हैं मि्थिला के बरिष्ष्टि कलाकारों के दूरा आज महासवत्मी है और मा ह씨 कोई लीड Everybody यह हुए कि लोग हमारे कार्जकर्UNG लगे हुए है समालने में लेकिन सटा çsht lawnay see पुजा अर्जना माता बेहन आकर के खोश भर रही है हमारे भाईवन गार्जियन लोग आकर के मा का प्रसाद चरा रहा है कुछ सरधालू आ रहे हैं दोपना लट कटा रहे हैं बहुत सारे विधान से पुजा हो रही है और पुजा जो पौरानिक पंडित लोग है उनके द्वारा पुजा विधी विधान से चल रहे है हम यहां के पुजा प्रभारी है और महास्ता कपर्व चैती छट पुजा उगतेवे सूड़े को अरग देकर संपन हुआ काफी हर्चोलास के साथ दर्भंगा में चैती छट पुजा को मनाया गया काफी आस्ता और विश्वास के साथ यह पुजा संपन हुई चैती छट पुजा का कि यह तश्वीर हम आपको दिखा रहे हैं दर्भंगा जिला के हाया गार्ट से जहां वैकल्पिक तालाब बनाकर छट व्रतियों ने छट पुजा किया यह कि छट पुजा हो रहा है क्या कहेंगे क्या सब किये हैं सब्सक्राइब करते हैं संसार के रच्छा हो बाल बच्चा हो विदिया हो हर चीछ संपूरन रहे सब को अपना तो होगी आइन का जाया से छटमरानी एतना दया माना जे मरल के जिंदा करते हैं आठ जिन वार जमाई मर गिया था उनका धियान दिये तो जमाई भी पटना सब्सक्राइब के चले आए ऐसा इन में सकती है बाल बच्चा का इतना देते हैं यह कहने लागी क्या होगा था उसमें उनको दमाद को दमाद को पिंसर फरमा दिया था लेकिन उसको कुछ नहीं ह रहा और जखनी कुछ भातर है तुन निकला को पिर जी गिया जिरा जरा सबस्काइब गिंजा रपा उनकी किकी था ठोंमार एक्छा हिसां से प्राबांस भी ब्रवा वाव। क्वाल ये वहर हम अपश्र को बालबच्छ चे लिए शहाइँ को लुए अच्छा लग रहा है चार दिन का बरत था मैशूस भी हुआ है कुछ नहीं सतर बरस का उमार होगी या कुछ नहीं हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है